पायल के एलिमिनेट होते ही कृतिका ने मारी पूरी की पूरी पलटी। सभी कंटेस्टेंट कृतिका को देखकर हुए हैरान। जी हां, जब पायल एलिमिनेट हुई तो कृतिका फूट फूट कर रोने लगी पायल के गले लगकर। लेकिन जैसे ही पायल ने पहला कदम बाहर रखा, घर के अंदर आकर कृतिका ने ऐसी बात कह डाली कि सभी घर वाले ये कहने लगे कि कृतिका के बराबर कोई पलटूबाज नहीं है, कृतिका के बराबर कोई एक्टिंग नहीं कर सकता, जिस तरह की एक्टिंग वो पायल के जाने को लेकर कर रही थी। क्या कुछ हुआ है बिग बॉस के घर के अंदर पायल के एलिमिनेशन के बाद, क्या ही किया है कृतिका ने, अरमान किस तरह का बिहेव कर रहा है, चलिए बात करते हैं। लेकिन इससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें। बिग बॉस के घर से हुआ पहले Weekend Ka War पर सबसे बड़ा एलिमिनेशन, जिसको लेकर हर कोई काफी हैरान है। बिग बॉस के घर के अंदर के कंटेस्टेंट्स भी हैरान हैं और पायल के फैंस भी हैरान हैं, क्योंकि किसी ने सोचा नहीं था पायल इतनी जल्दी बिग बॉस के घर के बाहर चली जाएगी। हर कोई कह रहा है वोटिंग के आधार पर भी पायल बाहर नहीं हो सकती। चलो खैर, पायल तो बाहर हो गई, लेकिन उसके जाने के बाद आपको बता दें कि बहुत बड़ी खबर सामने आ चुकी है। दरअसल जैसे ही बाहर हुई पायल तो कृतिका फूट फूट कर रो रही थी और कह रही थी कि मैं तुम्हारे बिना अब बिग बॉस के घर के अंदर कैसे रहूंगी, तुम मेरा इतना ख्याल रखती हो, मुझे तुम्हारे साथ रहने की आदत पड़ गई है, अब तुम घर के बाहर जा रही हो तो मेरा इस घर के अंदर बिल्कुल भी मन नहीं लगेगा। कृतिका ने यह भी कहा कि अच्छा होता तुम्हारी जगह मैं एलिमिनेट हो जाती तो तुम इस बिग बॉस के घर के अंदर अच्छा खासा वक्त गुजार सकती थी। लेकिन आपको बता दें कि जैसे ही पायल ने पहला कदम बाहर रखा, कृतिका घर के अंदर आई तो कृतिका ने सभी कंटेस्टेंट्स के सामने कहा अच्छा हुआ पायल बिग बॉस के घर के बाहर चली गई, क्योंकि अब घर के बाहर वो हम दोनों के बच्चे का ख्याल तो रखेगी। साथ ही साथ कृतिका ने कहा कि घर के अंदर उसके चेहरे को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो फिजिकली तो यहाँ है लेकिन मेंटली यहाँ नहीं है, उसके दिमाग पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा था, इसलिए मैं चाहती हूँ कि वो बाहर जाकर अब अच्छी हवा में रहे और अपने बच्चों के साथ खुश रहे, बच्चों के साथ उसका मन भी लगा रहेगा। ये बात कृतिका ने कही। लेकिन जैसे ही पायल बाहर गई तो कृतिका के मन पर मन पर बिल्कुल भी दुख नजर नहीं आ रहा था, उनके चेहरे पर तो खुशी नजर आ रही थी। वो अरमान के साथ जाकर बैठ गई, दोनों बातें करने लगे, लेकिन कहीं भी अरमान कृतिका को देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था कि इनको पायल के जाने का बहुत ज्यादा दुख हुआ है। और इसमें एक बहुत बड़ी चीज ये भी है कि अगर पायल के मन पर, दिमाग पर प्रेशर है तो वो किसकी वजह से है? वो कृतिका और साथ में अरमान की ही वजह से है। खुद ही इन दोनों ने प्रेशर दिमाग पर दिया और अब जब वो बाहर हो गई तो ये कह रहे हैं कि उसका मेंटली हालत घर के अंदर ठीक नहीं थी। ऐसे में आपका क्या सोचना है? क्या आप भी ऐसा ही सोचते हैं कि इन दोनों की वजह से ही सब कुछ हुआ और अब ये दोनों नाटक कर रहे हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। बिग बॉस से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।